शहर में आए दिन सरकारी और गैर सरकारी नौकरी लगाने के नाम पर धोखाधड़ी के मामले सामने आते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके बावजूद लोग अपने पर तो वहीं कुछ गैरों पर विश्वास करके इस धोखाधड़ी के चंगुल में कहीं ना कहीं शामिल हो ही जाते हैं। दरअसल ऐसा ही एक मामला वाठोड़ा अंतर्गत सामने आया है, जहां रेलवे में नौकरी लगाने के नाम पर लाखों की चपत लगाई गई है। देश में बेरोजगारी बढ़ने के साथ ही सरकारी नौकरी पाने और लोगों में विदेश में नौकरी पाने की चाहत आसानी से ठगों का शिकार बना रही है। स्थिति यह है कि शातिर ठग पहले अपने आप को रसूखदार बताकर नौकरी दिलाने का झांसा देते हैं, बाद में उसी रसूख के नाम पर डराने धमकाने लगते हैं। यहाँ तक कि पुलिस और प्रशासन की नाक के नीचे ऑफिस खोलकर अपने ठग के इस धंधे को चला रहे हैं और लोग भी नौकरी पाने के लालच में इस कदर अंधे हो गए हैं कि बिना जांच के ही ऐसे ठगों के जाल में फंसकर अपनी जमा पूंजी गंवा बैठे हैं। दरअसल ऐसे ही एक मामला वाठोड़ा पुलिस स्टेशन के अंतर्गत सामने आया है, जहां शेखर गोस्वामी, कविता गोस्वामी नामक इस दंपति ने करीब 11 लोगों के साथ धोखाधड़ी की। ऐसी जानकारी वाठोड़ा पुलिस स्टेशन की पीआई आशालता खापरे ने दी।
यामध्ये अ, रेल्वेमध्ये चतुर्थ श्रेणी देखरेख अधिकारी किंवा रेल्वेमध्ये नोकरी लावून देतो अशा प्रकारच्या फसवणुकीचा मोडस आहे याच्यामध्ये. फिर्यादी नामे शेखर बोरकर आहेत, कन्हानचे राहणारे. त्यांनी आमच्याकडे एक तक्रार अर्ज दाखल केला होता. त्यामध्ये त्यांनी अ, श्री आशिष गोस्वामी आणि त्यांच्या पत्नी कविता गोस्वामी यांनी त्यांची फसवणूक केल्याबाबतचं नमूद केलं होतं. त्या अनुषंगाने त्यांनी जे कागदपत्र लावले होते त्यांनी त्यात मेन्शन केलं होते की या माणसाने आम्हाला रेल्वेत कामाला लावतो असं म्हणून आमच्याकडे वेळोवेळी कधी गुगल पे करून, कधी नगदी व फोन पे करून आमच्याकडनं दहा लाख रुपये घेतलेले आहेत आणि असेच त्यांनी इतर लोकांची सुद्धा फसवणूक केलेली आहे. आत्तापर्यंत एकूण अकरा लोकांची फसवणूक केल्याचं निष्पन्न झालेलं आहे. अशा प्रकारे याच्यामध्ये अडुसष्ट लाख तीस हजाराची फसवणूक झाल्याचं निष्पन्न झालेलं आहे. आजकालची तरुण पिढी शिकलेली असते, परंतु खरं आणि खोट्याचं त्यांना याच्यामध्ये जो विश्वास बसतो पटकन, एखादी गोष्ट पटकन आपल्याकडनं होऊ शकते, कारण की आपल्याला कोणीतरी पटकन नोकरी लावून देऊ शकतो. हे जी चुकीची संकल्पना आहे की आपण शिकल्यानंतर एक प्र-, परीक्षेची पद्धत असते, त्यानंतरच नोकरी लागते, एखादी नियुक्ती होते, कोणीही मीडिएटर कुठल्याही नोकरीसाठी नसतो, हे प्रत्येक नवीन युवकाला माहिती होणं गरजेचं आहे.
गौरतलब रहे कि इस दंपतियों ने अब तक 11 लोगों से कुल 10 लाख रुपए लिए हैं। उन्हें नियुक्ति पत्र का आश्वासन भी दिया, साथ ही नियुक्ति पत्र दिखाया भी। बावजूद इसके जब लोगों को उनके साथ हुए धोखे की बात पता चली तो दंपति फरार हो गए। फिलहाल वाठोड़ा पुलिस ने उनके खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।